अलो फ्रेंट्स गुड मॉनिंग मैं हूँ एमजे फ्रेंट्स जैसे की कल हमने जो वीडियो बनाई थी वो वीडियो थी बायो फंगी साइड की यानि की बायो और्गैनिक फंगी साइड जो हमारे प्लांट्स के ऊपर बहुत ही अच्छा रिजर्ट ला सकते हैं यह घर्मियो की सीजन में अगर आप रेगुलर्ली यूस करोगे तो हमेशा आपके जो प्लांट है वो सेफ रहेंगे तो आज की वीडियो है फ्रेंट्स बायो और्गैनिक इंसेक्टिसाइड की अब जैसे की फ्रेंट्स समर सीजन जैसे ही हमारे या स्टार्ट होती है तो हमारे को सीजन आने से पहले ही खतम कर देती है और वो बिमारिया है स्पाइडर माइट्स ठ्रिप्स और एफिड्स ये जो तीन बिमारी ये कंपलसरी तीनों में से एक बिमारी आपको अपने प्लांट के उपर दिखेगी ही दिखेगी जैसे ही समर सीजन आपके आने वाली हो तो अगर आप लिए हम ककल इनसेक्टिसाइड का स्प्रे करते हैं कोई दिख्कत नहीं है अगर आप क्यमिकल इनसेक्टिसाइड का स्प्रे करते हो तो वो बिमारी इसीली चली जाएगी और आपका जो प्लांट है वो सेफ हो जाएगा लेकिन हैन अगर आप Health Audra चले जाएगे अगर आप homemade treatment करोगे तो efforts तो भग जाएंगे लेकिन mites जैसी बिमारी easily friends homemade treatment से नहीं जाती mites में भी friends बहुत ही अलग-अलग species होती है और हर एक species का खुद का एक immunity power होता है और वो अगर उसका immunity power आपके जो homemade insecticides के against बना देगा तो बाद में आप homemade insecticides spray करते रहोगे वो mites आपके garden में से बिल्कुल भी नहीं जाएगा तो thrips में भी same issue होता है कि हर बार friends homemade insecticides के तुरू आप thrips को control नहीं कर सकते हैं इसलिए friends हम chemical insecticides का use करते हैं लेकिन यह जो mites जैसी जो बिमारी होती है mites easily chemical insecticides के उपर भी immunity power जमा देता है यानि कि अगर आप एक ही insecticide regularly mites के उपर spray करते रहोगे तो mites उसका जो immunity power है वो insecticide के against बना देगा तो वो insecticide जो chemical insecticide आप spray करते हो वो ultimately बेकार हो जाएगा mites के उपर वो ज्यादा असर नहीं करेगा और mites दीरे दीरे करके आपके जो प्लांट है उसको खराब करना start कर लेगा पूरा फैल जाएगा और ultimately आपका प्लांट खराब हो जाएगा तो ये सारी चीजे मैंने आपको बता दी है क्योंकि बहुत सारे viewers के साथ अभी ये issue हो रहा है उसके लिए एक बहुत ही अच्छा solution में आपको बताने वालो हूँ वो है बायो और्गानिक इंसेक्टिसाइड अब ये चीज तो है और्गानिक लेकिन ये बायो और्गानिक इंसेक्टिसाइड है अब ये बायो और्गानिक जो इंसेक्टिसाइड है ये इंसेक्टिसाइड के है यह snails और caterpillars पे भी काम करेगा तो यह बहुत ही अच्छी product है और यह कैसे काम करता है वो मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि friends मैंने आपको बता है इसके अंदर beneficial fungus होते है जो fungus यह pest के ऊपर attack करते है beneficial fungus में सबसे important fungus होता है वो है buveria bazania यह जो fungus होता है friends यह fungus आपके जो जितने भी प्लांट के ऊपर आपके प्लांट के ऊपर thripes spider mites या तो snails या तो caterpillars जैसे insects लगे हो तो उसकी body के अंदर वो चला जाता है और वो insects को totally weak कर देता है ताकि वो insect immunity power खुद की नहीं बनाएगा और अगर आप regularly यह insecticide का spray करते रहोगे हफते में एक बार अगर आपने दो बार किया तो भी कोई दिक्कत नहीं है हफते में एक से दो बार अगर आप spray करते रहोगे तो यह insect धीरे-धीरे करके मरना स्टार्ट हो जाएगा एक ही spray से यह नहीं मरेगा अगर आपने single यह bio insecticide spray किया है तो एक spray से तो आपको result नहीं मिलेगा लेकिन आपको कम से कम तीन से चार स्प्रे करने होगे ताकि यह जो insect है धीरे-धीरे बीमार होके मरना स्टार्ट हो जाएगा यानि कि आपको permanently इसका इलाज मिल जाएगा अगर आप chemical insecticide और भीक कर भाणा है यानि रेक टाइप का फंगुस होता है यह बाद में जैना अगरह स्कार्व कि करते रहोगे और आप कि यह वह होगी प्छांश की आप में शरे को हושे मेरे निग्रत करना सर्ट हो जाते हैं इनसेक्स की बोड़ी के अंदर चला जाता है और बाद डानतों इसेच को बिमार कर देता है और वा इंसेक्स बिमारी की वज़े से मर जाता है… तो यह उसका काम करने का यूज करते हो, तो उसके लिए हमें bio fungicide यूज करना है, जो कल मैंने जो वीडियो बनाई थी bio organic fungicide की, तो वो वीडियो का link में ने description box में दिया है, तो bio organic fungicide का spray आप आराम से कर सकते हो, इससे ये जो fungus है, ये fungus खराब नहीं होगा, fungus अपना काम करता रहेगा, क्योंकि दोनों इंसेक्टी साइड को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होगा हां लेकिन अगर आप कैमिकल फंगी साइड स्प्रे कर देते हो तो बाद में ये फंगस भी मर जाएगा और आपके प्लांट के उपर माइट्स वगेरे नहीं जा पाएंगे वो अपनी कौन्टिटी बढ़ाते रहें तो ये एक चीज आपको ध्यान रखनी है अब दूसरा सवाल फ्रेंज आपके माइंड में आएगा कि ये जो प्रोडेक्ट है ये क्या कैमिकल इंसेक्टी साइड अगर आप स्प्रे करते हो उसके साथ मिक्स करके स्प्रे कर सकते हैं तो उसका जवाब है हां अगर आप कैमि तो जब भी friends मैं अपने plant के उपर chemical insecticide का spray करता हूँ तब friends मैं ये bio organic insecticide उसके अंदर मिला देता हूँ इससे friends मेरे जो plant की जो condition है जैसे की देख रहे हो plant के leaves वगेरे बहुत ही healthy रहते हैं इसके उपर mites की problem जो मेरे एक देड महीने पहले थी अभी मेरे garden में एक भी mites नहीं है मेरे plants के उपर thrips भी नहीं है और aphids भी नहीं है तो किसी भी type के pest friends मेरे plants के उपर अभी नहीं लगे हैं इसलिए friends मेरे जो plant की growth अभी जैसे की आप देख रहे हो बहुत ही अच्छी growth हो रही है और plant अभी पूरी तरह से healthy है तो ये जो insecticide का dose में आपको बता देता हूँ अगर आप only ये bio organic insecticide spray करना चाहते हो तो बाद में आप 3-4 ml ले सकते हो एक लीटर पानी में 3 ml लोगे तो चलेगा एक लीटर पानी में 3 ml ले लीजिए mix करिए और पानी रहना चाहिए ठंडा फ्रिच का ठंडा पानी रहना चाहिए क्योंकि ये जो fungus है वो high temperatures में काम नहीं करता तो सबसे पहली चीज फ्रिच का ठंडा पानी लेना है 3 ml इसको mix करना है और शाम के वक्त इसको spray करना है शाम के 6 बजे के बाद जैसे कि अभी मैंने आपको बताया friends कि ये high temperatures में काम नहीं करता तो शाम के यानि की 6-7 बजे के बाद temperature तोड़ा सा down हो जाता है और तब friends आप इसको spray कर सकते हो सुबह के वक्त भी spray नहीं करना है क्योंकि अगर आप सुबह के वक्त spray करोगे तो पूरे दिन में temperature बढ़ता रहेगा तो ये fungus को काम करने का time कम मिलेगा और आपको result अच्छा नहीं मिलेगा तो इसलिए हमेशा सामके 6 बजे के बाद ही इसका spray करिए जब आपकी या temperature down हो रहा हो और friends अगर आप इसको chemical insecticide के साथ mix करते हो कोई भी chemical insecticide हुआ जो भी chemical insecticide आप apply करते हो तो जरूरी नहीं है के particular chemical insecticide के साथ ही ये काम करेगा तो किसी भी type के chemical insecticide से ये काम करेगा तो आपको chemical insecticide आपको 1 ml लेना है और 2 ml friends ये bio insecticide लेना है दो ml friends अगर ये bio insecticide लोगे और 1 ml अगर आप chemical insecticide लोगे ठंडे पानी में और शामको 6 बजे के बाद इसका spray करोगे के 2 spray के अंदर अंदर ही आपके plant के उपर से mides चले जाएंगे क्योंकि ये मैंने personally experience किया है अब जैसे कि ये bottle द जब भी मैं chemical insecticide spray करता हूं तब ये product का इस्तमाल जरूर करता हूं बात आजाएगी friends कि ये जो product है ये आपको कहा से लेना है तो मैं कोई promotion नहीं कर रहा है इसलिए friends मैंने इस बार company का नाम ही नहीं दिया क्योंकि बहुत सारे लोगों के पेट में दर्द होता है अगर मैं company का नाम देता हूं तो इसलिए friends ये जो product है सबसे पहले आप अपने local fertilizer की shop में ढूंडिये आप उनको बोलिए के bio organic insecticide चाहिए या तो friends आप सीधा ये जो इसका एक fungus होता है जिसका नाम है ब्यूवेरिया बेजानिया ये फंगस का नाम अगर आप दोगे तो भी चल जाएगा ल तो इसलिए कुछ ऐसे combined आप bio organic insecticide लीजिए जिसके अंदर ब्यूवेरिया बेजानिया तो मौझूद हो साथ में दूसरे भी beneficial fungus मौझूद हो तो सबसे पहले मैं उसका composition बताता हूँ उसके बाद मैं आपको product का description बताता हूँ तो जैसे कि अभी मैंने आपको composition बता दिया कि कौन से fungus जरूरी है इसमें तो अगर friends अगर आपको ये local में नहीं मिलता है तब ही आप online लीजिए क्योंकि local में अगर आप कोई भी fertilizer या तो insecticide लोगे तो वो आपको cost में सस्ता पड़ेगा तो इसलिए मैं हमेशा आपको पहले local में ही देखना बोलता हूँ बहुत सारे मेरे viewers इंस्टा पे भी पूछते हैं कि मुझे online link दीजिए लेकिन friends मैं हमेशा उनको यही पहले बोलता हूँ कि आप product लोकल में सर्च करिए अगर आपको नहीं मिलता है तो बाद में मैंने link description में दिया है तो वहाँ पे जाके आप online ये product purchase कर सकते हो तो ये काम होता है friends ये bio organic insecticide का तो अगर आपको किसी भी type का confusion हुआ ये product से related तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हो मैं आपको reply दूँगा till then के लिए thank you friends